कि अलो फ्रेंट्स कंटीनियों कर रहे हैं हम लोग पैरडाइस लॉस्ट बुक वन और लास्ट वीडियो में हमने सेटन की एक मोटिवेशनल स्पीच देखी थी बिल्जीबब को बिल्जीबब जो उसको क्लोस कंपैटरेट है कंपैनियन है अब वो उसको जवाब दे रहा है और हमने कुछ लाइन्स कर लिये थे उसके लास्ट वीडियो में अब हम आगे 134 लाइन से शुरू कर रहे है और बिल्जीबब की जो यह स्पीच है दिससे मच मोर रियलिस्टिक स्पीच अपनी हालात और उनकी जो कंडिशन है जो खराब कंडिशन है उसको मद्द नजर र बहुत क्लेरली देख सकता हूं अधियर शीरियुस हई की था यानि हमारी जो हार थी हमारा जो रिवॉल्ड था उसके बास हमारे हार थी and rue का मतलब होता है regret करना, पस्तावा होना the dire even that with sad overthrow and foul defeat और जिसके वज़े से हमें overthrow कर दिया गया heaven से and foul defeat का मतलब बहुत disgraceful defeat थी humiliating defeat थी, शरमनाग defeat जो हमें मिली है had lost us heaven और इस वज़े से हमें heaven को loss करना पड़ा and all this mighty host in horrible destruction laid thus low और इस सिरफ लड़ाई सेतन और बिल्जीबब ने नहीं करी थी उसके साथ कई और एंजल्स थे अंगिनत जो एंजल्स थे उन्होंने भी fight किया था God किया गेंस्ट तो वो सब अब यहां पे hell में आ गए हैं और hell में वो और फेरी लेक में फायर की लेक में फ्लोट कर रहें तो उनको भी एक तरीके से वो बता रहा है कि this mighty host यह जो angels हैं in horrible destruction late dust low तो वो इस condition बेचारी condition में वो पड़े वे हैं कि वो जल रहे हैं आग में as far as gods in heavenly essence can perish और हम लोगों को उतना हाम हुआ है perish का मतलब destroy हुआ है हम लोग जितने की God हो सकते हैं heavenly essence मतलब वो चीज जो heavenly material वगरा की बनी हो वो चीज जितनी destroy हो सकती है क्योंकि हम लोग भी ultimately एक time पे angel ही थे तो angels जो है वो मर तो नहीं सकते हैं तो हम भी मरेंगे तो नहीं मरे तो नहीं हैं लेकिन एक limit तक ही हम लोगों को हाम हुआ है उससे ज़्यादा नहीं for the mind and spirit remains invincible और हमारा body में थोड़ा सा ही हाम हुआ है लेकिन हमारी mind जो है और हमारी spirit जो है अंदर से कुछ कर गुजरने की spirit है वो अभी भी invincible है हमने हार नहीं मानी है and vigor soon returns और जो strength है वो तो जल्दी वापस आई ही जाएगी अभी तो हम ठके वे हैं हारे वे हैं दर्द है चोट लगी है लेकिन हमारी जो strength है वो सून जल्दी वापस आजाएगी तो all our glory extent हाँ हमारी जो glory थी हमारी जो शान थी वो तो चली गई and happy state here solid up in endless misery और जो हम heaven में happy happy state में थे वो यहां पे here solid up in endless misery यहां पे तो misery जो है दुख का और पीडा का और pain का तो खतम होने का कोई सवाल ही नहीं होता वो तो endless है तो हमारी यह situation में contrast आया है but what if he our conqueror whom I now force believe almighty अब मैं अपने उस conqueror को मैं उसको almighty ही बोलूँगा all powerful omnipotent ही बोलूँगा क्यों? since no less than such could have overpowered such force as ours हमारी जो ताकत है वो तो बहुत ही ज़्यादा ताकत ही उस ताकत को भी अगर किसी ने down किया है, काटा है तो वो जरूर almighty ही होगा तो इस वज़े से God को almighty का जाता है but what if he our conqueror have left us this our spirit and strength entire क्या कोई reason है जिसके वज़े से कि वो जो God है, almighty है उसने हमारी spirit और हमारी strength को वैसे ही रखा है हाने के बार तो हमारी spirit भी मर जानी चाहिए थी और हमारी strength physical strength भी खतम हो जानी चाहिए थी लेकिन जान भूच के क्या God ने हमारी स्ट्रेंद को भी और हमारी स्पिरिट को भी वैसे ही इंटाक्ट रखा है तो वो एक डाउट कास्ट कर रहा है और एक रियाल्टी की बात कर रहा है बिलजिबब strongly to suffer and support our pains तो जब हमारे अंदर स्पिरिट रहेगी जैसे स्पिरिट है रिवेंज लेने की स्पिरिट तो हम कोशिश करेंगे वो रिवेंज लेने की God फिर हमें अहराएगा और फिर हमें पेन होगा तो ये जान बूच के God ने हमारे अंदर स्पिरिट रखी है strength भी जान बूच के रखी है God ने जब हमारे अंदर strength होगी तब ही हम pain भी feel कर सकते हैं, mental pain भी feel कर सकते हैं और physical जो आग में जल रहे हैं वो pain भी feel कर सकते हैं, अगर हमारी पूरी strength खतम होगी तो हमें pain भी feel नहीं होगा, तो God का एक plan, क्या God का एक plan है, जिसके तहत उसने हमारी spirit को भी और strength को भी हमें intact करके रख गुसा, vengeful मतलब एक तरीके से anger, vengeful का मतलब revenge लेना हुआ एक तरीके से, air का मतलब होता है गुसा, anger, तो उसके को अपने गुसे को satisfy करने के लिए ही उसने हमारी strength को भी intact रखावा है, तो ना सिरफ हमें हराने से ही God satisfy हुआ है, बलकिन जो pain अब हमें feel हो रहा है, कि हमारा heaven loss हो रखावा है, or do him mightier service as his trolls, trolls का मतलब होगे servant, तो हम, हमारा strength उसने इसलिए intact रखा है, क्योंकि हम लोग उसके servant के रूप में काम कर सकते हैं, जब हमारे अंदर तराकत होगी तब ही तो हम काम कर सकते हैं, by right of war, right of war का मतलब क्योंकि हम हार गए हैं, तो अब हम उसके servant बन गए, whatever his business be, अब जो भी उसका business होगा, here in the heart of hell to work in fire, इस heart of hell में, deep hell में, इस fire में, जो भी उसका काम होगा, God का काम होगा, वो हमें करना पड़ेगा, इसी वज़े से हमें strength भी दी गई है, or do his errands in the gloomy deep, errands का मतलब होता है कहीं जाना और जाके फिर वापिस आना, कुछ काम करना, या कोई message लेके जाना, तो gloomy deep, यानि abyss या chaos है, complete darkness है, वहाँ पर अगर उसका कोई message वगएरा होगा, कुछ काम होगा, तो वो हम करेंगे as a servant, what can it then avail, though yet we feel strength undimnish, अब क्या फायदा है, अब क्या फ eternal punishment, क्या फायदा कि हम eternal being, हम immortal है, हम कभी मरने ही सकते, क्या इस तरीके से कि हम eternal punishment हमें मिले, never ending punishment हमें मिले, अब तो हम hell में है, hell में तो hope भी नहीं आती है, कि कभी ये punishment खतम होगी, तो यहाँ पे एक realistic बात कर रहा है, बिलजीबब, सेटन जो है, वो जवाब देगा, बिलजी Thank you.